नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका इस वीडियो में, जिसमें पाठ चिड़िया की बच्ची के अगले दो प्रश्न उत्तरों की चर्चा करेंगे, प्रश्न तीन और चार। तो माधव दास जी के तीसरा प्रश्न, माधव दास जी के बार बार समझाने पर भी चिड़िया सोने के पिंजरे और सुख सुविधाओं को कोई महत्व नहीं दे रही थी, इंपॉर्टेंस नहीं दे रही थी। दूसरी तरफ माधव दास जी की नज़र में चिड़िया की जिद का कोई मतलब नहीं था, तुक ना था। तो माधव दास जी और चिड़िया के मनोभावों, उनके जो दिल के भाव हैं, उनमें मतलब अंतर क्या क्या था, वह अपने शब्दों में लिखें। ठीक है बच्चों, क्या डिफरेंस था वो लिखना है। तो बच्चों यह उत्तर है कि चिड़िया की सुख सुविधाएं प्रकृति में निहित थी, मतलब प्रकृति में ही थी, नेचर में। हवा, धूप और फूल ही उसकी धन संपत्ति थे। माँ, परिवार और घर उसके लिए सबसे सुखदायी थे। उसकी सारी संपन्नता उसकी स्वच्छंदता ही थी, मतलब जहाँ मर्जी आज़ादी से जा सके। उसे सोने चांदी से कुछ लेना देना नहीं था। इन चीज़ों का लालच उसे उसके प्राकृतिक सुखों से वंचित कर देता, जो उसके जो सुख उसे चाहिए थे, वंचित मतलब दूर कर देता। यही कारण था कि माधवदास जी की बातों को वो कोई महत्व नहीं दे रही थी। ठीक है, अब वहीं दूसरी ओर माधवदास जी सांसारिक सुखों में लिप्त रहने वाले व्यक्ति थे, मतलब डूबे रहने वाले। ठीक, प्रकृति उनके लिए बस इतना ही मायने रखती थी, प्रकृति मतलब नेचर, कि वे बैठकर उसकी सुंदरता निहारते रहें। उनके लिए धन दौलत और ताकत संसार की मूल्यवान वस्तुएं थी, जिनसे वे दुनिया पर राज कर सकते थे, यह उनका मानना था। तो इन कारणों से वे चिड़िया के जिद को मूर्खतापूर्ण, फुलिश समझ रहे थे। ठीक है बच्चों, चौथा प्रश्न, कहानी के अंत में नन्ही चिड़िया का सेठ के नौकर के पंजे से भाग निकलने की बात पढ़कर आपको कैसा लगा? तो चालीस पचास या इससे अधिक कुछ शब्दों में अपनी प्रतिक्रिया लिखें। जो मुझे लगा मैं वो बताऊंगा, जो आपको लगे आप वो लिखिए। तो बच्चों यह रहा उत्तर कि कहानी के अंत में सेठ जी के नौकर जी के पंजे से नन्ही चिड़िया जी के भाग निकलने की बात पढ़कर मुझे तो काफ़ी खुशी, अत्यंत खुशी और राहत महसूस हुई। ठीक है, तो यदि माधवदास जी चिड़िया रानी को कैद करने में सफल हो जाते तो चिड़िया का रानी का शेष जीवन, चिड़िया रानी का शेष जीवन, बाकी का जीवन नर्क के समान व्यतीत होता है ना, नर्क बन जाता, कैद हो जाती। तो उसकी स्वच्छंदता, हंसी खुशी, घर परिवार सब छिन जाता। तो मुझे उस चिड़िया से गहरी सहानुभूति है, सहानुभूति मतलब हमदर्दी, ठीक है, फीलिंग्स होना। तो उस दुष्ट सेठ, मतलब सेठ क्यों दुष्ट थे? क्योंकि वो लालच कर रहे थे, मतलब चिड़िया को कब्जा करना चाहते थे उसको। तो उस दुष्ट सेठ के चंगुल से उसके बच निकलने की बात से मुझे बहुत सुकून मिला। जैसे चलचित्रों में पिक्चर में डर लगता ना पकड़े ना जाए, बस वैसा। अब छूट गई तो आज़ादी है, खुशी हुई। धन्यवाद।